Bangladesh के अंदर कुछ सोशल एक्टिविस्टों ने और कुछ वहाँ पर जो जर्नलिस्ट हैं उन्होंने और सिविल सोसाइटी के लोगों ने, इन्होंने India आउट campaign स्टार्ट कर रखी है और already India out campaign international news outlets में और इंडियन न्यूज़ आउटलेट्स में हेडलाइन बना रही है। आए रोज़ हमें वहाँ पर इस campaign के हवाले से एक बेचैनी, एक पैनिक नज़र आता है Indian media के अंदर। आ, ये देखा गया है कि वहाँ के जो intellectuals हैं वो मिसरीड कर रहे हैं, India के intellectuals इसको मिसरीड कर रहे हैं। सबसे पहला तो मैं आपको ये दिखा दूं कि वो इसको बीएनपी से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि गलत है। अभी तक बीएनपी ने तो इसके बारे में कोई ऑफिशियली ऐलान ही नहीं किया और ना ही कोई ऐसी हिंट दी है कि वो इसको सपोर्ट करते हैं या नहीं करते। वो तो अभी ऑफिशियली उसका नहीं आया हमारे सामने। दो कैंपेन्स है ना, boycott indian product campaign अलग है और India आउट campaign अलग है, दोनों एक जैसी हैं लेकिन इनमें थोड़ा सा फ़र्क है। जो boycott indian product campaign है वो प्योरली इकोनॉमिक campaign है, इसका इकोनॉमी से ताल्लुक है असल में। वो जो दूसरी है वो पॉलिटिक्स और जियो पॉलिटिकल मसाइल ये सारे उसके अंदर है, India आउट campaign के अंदर। मतलब ये वाली आप उसका हिस्सा कह सकते हैं, boycott indian product उसका हिस्सा कह सकते हैं, लेकिन ये थोड़ी सी डिफरेंट है। वो इसको मिसरीड कर रहे हैं Indian intellectuals और इसको बांग्लादेशी अपोजिशन के साथ जोड़ रहे हैं इसको भी, जो कि गलत बात है। अभी तक वो इसमें नहीं पड़े, लेकिन एट सम पॉइंट वो पड़ेंगे। जैसे ही देखेंगे ना पब्लिक का मूड किधर है और कितनी सक्सेस इसको मिल रही है, तो डेफिनेटली वो इसको अंदर कूदने की कोशिश करेंगे। लेकिन Indian media अभी सही इसको अपोजिशन के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरा, वहाँ पर पैनिक है एक, जो उनकी जर्नलिस्ट बरादरी है ना उसके अंदर पैनिक नज़र आ रही है। वो कह रहे हैं कि हमारी गवर्नमेंट का जो रिस्पांस है ना वो उतना बेहतर नहीं है, उतना ज़्यादा शदीद नहीं है जितना होना चाहिए इस campaign को स्टॉप करवाने के हवाले से। लेकिन यहाँ पर भी मिसरीड कर रहे हैं। उनको याद करना चाहिए कि मालदीव के अंदर भी India का इनिशियल रिएक्शन वैसा ही था जैसा bangladesh के अंदर है। वहाँ पर स्लो स्टार्टर थे ये। जब वो campaign नई नई स्टार्ट हो रही थी तो India खामोश था, उसको ऑब्जर्व कर रहा था, पहले देख रहा था क्या हो रहा है। उसके बाद उन्होंने एक्शन लिया था और इब्राहिम सालेह की गवर्नमेंट को बोला था उन्होंने, और इब्राहिम सालेह की गवर्नमेंट ने India आउट नारे के ऊपर बैन लगा दिया था, India आउट रैलीज के ऊपर बैन लगा दिया था। यहाँ पर भी ये मरहला आएगा, ये मेंटली प्रिपेयर होना चाहिए सबको कि ये मरहला आएगा, India आउट campaign के ऊपर क्रैकडाउन्स भी होंगे, ऐसा हो सकता है। लेकिन it won't help, क्योंकि ये पब्लिक जो तहरीकें होती हैं वो इतना आसानी के साथ जो है वो उनको सप्रेस नहीं किया जाता।
द टेलीग्राफ India का एक बड़ा न्यूज़ आउटलेट है, इसमें एक आर्टिकल लगा है आज, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आपको मूड पता चल जाएगा कि इनके जो जर्नलिस्ट हैं वो किस तरह से India आउट campaign को और boycott indian product campaign को स्टडी कर रहे हैं। कहते हैं कि stubborn sentiment, the lack of any response within India to the boycott India campaign in Bangladesh may well trigger more desperate moves by the boycotters. If this happens, it would be injudicious of India to respond in anger. अच्छा, इसमें डायरेक्टली नाम तो उन्होंने नहीं लिया, लेकिन इनडायरेक्टली pinaki bhattacharya को इन्होंने भी मेंशन किया है। कह रहे हैं कि there is some evidence to suggest that the campaign to boycott Indian goods and medical services is being orchestrated by a handful of expatriate Bangladeshi YouTubers based in Europe and the United States of America. Their somewhat hysterical tirades haven't yet found reflection in Bangladesh mainstream media, but that would change. वो खुद ही मान रहे हैं कि अभी हैंडफुल है, लेकिन वो चेंज हो जाएगी। देखिए, हैंडफुल लोगों की अगर जो राय है या उनकी campaign है वो अगर इतनी लो होती ना, तो पहली बात तो ये कि India की मीडिया में आ ही नहीं रही होती। आप उसको डिस्कस थोड़ी कर रहे होते इस तरह टेलीग्राफ के अंदर बैठ के। आप यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, it means ये बड़ी campaign है, तभी आपके नोटिस में आई हुई है। अगर ये बड़ी ना होती ना तो आप इसको डिस्कस ही नहीं कर रहे होते। कौन छोटी मोटी बातों को डिस्कस करता है? It means आप खुद भी मान रहे हैं कि इसमें दमखम है और आगे चलकर इसमें India के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे। बल्कि वो खुद भी कह रहे हैं कि शॉर्ट टर्म में ये जो हमारा बिजनेस है थोड़ा सा डाउन होगा। कह रहे हैं कि while boycott India may create short term hiccups for Indian consumer goods, it will have no effect on the lucrative smuggling operations of cattle from West Bengal. There appears to be misconception among the boycott activists about the importance of Bangladesh in India's foreign trade. This exaggeration stems largely from the fact that the principal point of contact for many Bangladeshis is West Bengal. Any understanding of the India beyond West Bengal among many Bangladeshis is patchy. थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग है, नैरो अंडरस्टैंडिंग है कि वेस्ट बंगाल से बाहर क्या है। लेकिन ये जो स्मगलिंग वाला आप एलिमेंट बता रहे हैं ना, इस पे मैं ज़रा आपको बता दूं कि ये जो India आउट campaign है ये इसके अगेंस्ट तो है ही नहीं भाई। ये जो campaign है ये तो रजिस्टर्ड गुड्स के लिए ना, जो India के नाम से आ रहे होते हैं, जिसमें मेड इन India लिखा हुआ होता है, ये उसके अगेंस्ट है, स्मगलिंग के अगेंस्ट नहीं है। उसको तो ना आप रोक पा रहे हैं ना बांग्लादेशी अथॉरिटीज़ रोक पा रही हैं। और मुझे ये बताइए, ये कैटल आ रहा होता है, क्या इस पर ठप्पा लगा हुआ होता है कि this is made in India? मतलब वेस्ट बंगाल की कैटल के सर पे लिखा होता है कि ये वेस्ट बंगाल की कैटल है।
या अगर वेस्ट बंगाल से कोई गाय भैंस आती है तो उस पर लिखा होता है ये बांग्लादेशी है, नहीं, ऐसा नहीं होता। तो ये campaign उस सर्किल में आती नहीं है। वो स्मगलिंग वाला प्रोडक्ट वो अलग है, उसको वैसे भी आइडेंटिफाई करना इतना आसान होता नहीं है। ये जो है ना वो चौदह बिलियन डॉलर की मार्केट के अगेंस्ट इन्होंने बनाई हुई है, जो कि India Bangladesh से अर्न कर रहा होता है। India की एक्सपोर्ट जो Bangladesh को होती है फोर्टीन बिलियन डॉलर्स की, ये campaign उसके खिलाफ है। और इसमें इन्होंने जैसे कि खुद ही मान लिया है कि शॉर्ट टर्म में प्रॉब्लम्स होंगे और लोग बायकॉट करेंगे तो India के कंज्यूमर गुड्स कम बिकेंगे वहाँ पे। It means इसका इम्पैक्ट है। और India के जर्नलिस्ट बरादरी और India के जो intellectuals हैं वो खुद भी मान रहे हैं कि इसका इम्पैक्ट शॉर्ट टर्म में पड़ेगा। लॉन्ग टर्म में वो कह रहे हैं कि देखते हैं क्या होता है। दूसरे लोग अगर इसमें आएंगे पार्टियां और ये सारा, तो फिर ये बढ़ेगी ऑब्वियसली और एक सिग्निफिकेंट डेंट India की एक्सपोर्ट को डालेगी। लेकिन इसको रोकने के लिए फिर जो सुझाव दिए जा रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि वो भी कोई प्रैक्टिकल सुझाव है। मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि it would be a matter of mutual convenience if Bangladesh can be drawn into the orbit of UPI payments. India का एक पेमेंट मेथड है, यूजुअली इसमें ऑनलाइन बैंकिंग ट्रांजैक्शंस मोबाइल के ज़रिए की जाती है। वो कहते हैं कि इस तरह करके और इकोनॉमिक जो हमारा एक सिस्टम है उसके अंदर Bangladesh को जोड़ के तो हम एंटी India सेंटीमेंट्स को डाइल्यूट कर सकते हैं, इकोनॉमिक रवाबित बढ़ा के उनके साथ और रिलेशंस बढ़ा के। लेकिन ऐसा देखिए क्यों होगा ऐसा? मतलब एक छोटी सी बात आपको बताता हूँ। China ने 99% बांग्लादेशी गुड्स को ड्यूटी फ्री कर रखा है और इस बात को तीन चार साल हो गए हैं। India ने कहा था इसके जवाब में हम भी आपको ये सुविधा देते हैं, क्योंकि इस तरह फिर ये होगा कि India देख रहा था कि China जो है अट्रैक्ट कर रहा है बांग्लादेशी मैन्युफैक्चरर्स को कि आप ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स सेल करें हमारे मुल्क के अंदर। तो India के पॉलिसी मेकर्स को लग रहा था कि इससे China के ऊपर बांग्लादेशी जो इकोनॉमिक डिपेंडेंस है वो बढ़ जाएगी। तो उन्होंने तीन चार साल पहले कहा था कि हम भी ऐसी सुविधा आपको देंगे, लेकिन do you know कि अभी तक ये चीज़ स्टार्ट ही नहीं हुई है। इस पर तो बातचीत हो रही है, तीन चार साल से लेके इस पर बातचीत हो रही है, डिस्कशंस हो रहे हैं, आपने कोई ड्यूटी फ्री नहीं किया, तो क्या इकोनॉमिक इंटीग्रेशन की बात करते हैं आप? बल्कि मैं आपको ये बताऊं कि India मान गया था बहुत सारे गुड्स को ड्यूटी फ्री करने के लिए, लेकिन अब आखिर में आके सुई पता है किधर अटकी हुई है, मसला कहाँ क्रिएट कर रहे हैं इंडियन पॉलिसी मेकर्स? वो कह रहे हैं China के ऊपर अपनी डिपेंडेंस कम करेंगे ना तो आपको हम ये सुविधा देंगे, फ्री में नहीं देंगे। और वो उनको कह रहे हैं कि क्या पता कि आपके ज़रिए, आपके रूट्स के ज़रिए, आपकी कंपनियों के ज़रिए China अपनी प्रोडक्ट्स हमारे मुल्क के अंदर भेज दे तो उसके ऊपर मेड इन Bangladesh का ठप्पा लगा के यहाँ पे बात फंसी हुई है।
आजकल जो टॉक्स चल रहे हैं ना, ये जो ड्यूटी फ्री एक्सेस देने के हवाले से बांग्लादेशी गुड्स को India के अंदर, ताकि bangladesh की भी एक्सपोर्ट बढ़े, बहुत फ़र्क है। कहाँ चौदह अरब डॉलर India की एक्सपोर्ट bangladesh के अंदर, कहाँ दो अरब डॉलर bangladesh की एक्सपोर्ट India के अंदर, बहुत फ़र्क है इसके अंदर। बारह billion dollar is a huge amount. बारह बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट है दोनों मुल्कों के दरमियान। इसको कम करने के लिए bangladesh फेवर मांग रहा था, India से नहीं मिली अभी तक। तो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन हम करेंगे, ये करेंगे, कहना बड़ा आसान होता है, करना बड़ा मुश्किल होता है। तो मेरा नहीं ख्याल ये कोई प्रैक्टिकल सुझाव है, एक ही प्रैक्टिकल सुझाव है, और वो ये कि बांग्लादेशी लोग जो चाहते हैं ना आप उनको दें। उनकी दो तीन सिर्फ छोटी सी डिमांड्स हैं। इक्वलिटी की बुनियाद पे वो कह रहे हैं हमारे साथ ट्रीट करें, हमारे पॉलिटिकल सिस्टम में इंटरफेरेंस आप मत करें, हमारे जो दरियाओं के मसाइल हैं वो हमारे साथ हल करें, हमारे बॉर्डर किलिंग के मसाइल हल करें। पुरानी डिमांड्स हैं, नई डिमांड्स नहीं है ये। ये कई डेकेड से लेके डिमांड्स वही हैं, सेम है, लेकिन आपकी तरफ से कुछ होता नहीं है India की तरफ से, प्रॉब्लम ये है। तो इसको बैठ के सीरियसली कंसीडर करने की ज़रूरत है। वहाँ पर एंटी India सेंटिमेंट्स डाउन हो सकते हैं अगर ये जो सारी चीज़ें हैं ना इन पे काम किया जाए, जो उनकी डिमांड्स है वो पूरी की जाए अगर, तो ये सेंटिमेंट्स डाउन हो सकते हैं।